है आपको पता है कि M.D.U के examination बहुत जल्द स्टार्ट होने वाले हैं बीएड के तो हमारे चैनल पे काम शुरू हो चुका है प्रिवीज एर के question papers आपको back to back देखने को मिल रहे हैं ठीक है और important question की वीडियो भी आपको इनके बाद देखने को मिलेगी हमारे चैनल पे हर लेंग्वेज अक्रॉस करिकुलम बीएड सेकेंड यर एमडियो का यह पेपर 2020 का रेड़ घंटे का होगा 40 नंबर का आएगा कोई तीन कोश्चन आपको attempt करने है ठीक है और हर यूनिट से एक कुश्चन आप करेंगे और question 1 आपका compulsory रहेगा चीक चलिए तो question 1 है यहां पर और write short notes on the following निमनलेखित पर शंचिप्ते टिपडिया लिखे need and importance of language भाषा की आवेशक्ता तिथा महत्व essential of communicative skills संप्रेक्शन कोशल की अनिवारत आएं तो इस वीडियो पर भी मैं target रखती हूं 80 likes को उसको आप complete कर लेना तभी आपको important questions की series देखने को मिलेगी हमारे चैनल पर इतना ही आपको करना है वह भी आपसे पैसा नहीं मंगा जा रहा है यहां पर ठीक है बस चैनल से जुनना है आपको जी यूरिक नमबर 1 का question 2 है what is language across curriculum approach discuss the importance with respective role of content subject teacher and language teacher in LAC approach LAC approach क्या है बच्चो language across curriculum ठीक है इसका short form है LAC LAC हिंदी में है यहां पर भाषा पार्ठिक्रम उपागम से आपका क्या अभी प्राए है इसकी महत्ता बताते हुए इसमें सामागरी विश्य सिक्षक एवं भाषा शिक्षक की संबंदित भूमिका की चर्चा करें चोईस में आपको next question दे रखा है यहां पर question number 3 differentiate between language equation and language learning ठीक है भाषा अर्जित करने में और भाषा सीखने में क्या अंतर है also explain multilingualism and its status in Indian classroom Hindi आंसे पढ़ सकते हैं बाकि मैंने आपको बता दी है मैं फटा फट से आगे बढ़ूंगी unit number 2 की तरफ और एक जानकारी आपको देना चाहूंगी हमारे चैनल पर बाकि सब्जेट के भी प्रिवियर सेर के question paper available है M.D.U. के लक्षमी पब्लिकेशन से काफी सारे topic मैंने करा रखें वो भी अविलेबल है हमारे चैनल पर बस आपको चैनल की playlist पर जाना है और अपनी आविशक्ता के अनुसार playlist को देखते हुए अपने topic को देख लेना आप ठीक है इतना आपको करना है बस कोई भी चार्ज यहां पर आपसे नहीं लिया जाता है important चीज के लिए unit 2 की बात करूँगी question number 4 explain process of communication and also discuss listening and speaking as essential element of language learning subsection विदी को समझाइए तथा बताईए कि किस प्रकार से सुनना और बोलना भाषे सीखने के आविशक्तत है इसका भी आप बना के लिख सकते हैं बाकी देख जाएंगे ठीक है book से चलिए अब मैं बात करूँगी question number 5 की और यह last question है इस question paper का write the linkage between reading and writing what is a writing skill explain the process of learning and understanding writing पठन एवं लेखन से में क्या संबंद है ठीक है relation आपको बताना है लेखन कोशल क्या है लेखन को समझने तथा सीखने की विदी को विस्तार से बताईए एक बढ़ फिर से आपको यह question paper में दिखा दूँ लेकिन इससे पहले बता दूँ कि हमारा दूसरे channel है SS study जहाँ पर teaching exam की तयारी आपको करवाई जाती है तो B8 के बाद आपको अच्छा content मिले इसके लिए उस channel से जुड़ जाना link description में है SS study ठीक है channel का नाम तो यह था आपका 2023 का paper language across curriculum B8 secondaire का यह question number 1 जो की compulsory रहता है unit 1 में से कोई एक ही question आप करें जो आपको अच्छे से आता हो unit number 2 में भी दोनों में से कोई एक ही question आप करेंगे इस वीडियो में इतना ही मैं सोनाले से मिलती हूँ next वीडियो में MDO के बागी papers के साथ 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 important topic और important question की वीडियो के साथ चैनल से जुड़ जाना सब्सक्राइब कर लेना thanks for watching